दोस्तों, ये साल ola electric के लिए बिल्कुल भी खास नहीं रहा था, जहाँ पे इस साल Bajaj और TVS ने ola Electric को काफी पीछे छोड़ दिया और Ola Electric का जो market शेयर होता है वो 45% तक कम हो गया था, क्योंकि उसके व्हीकल्स का रजिस्ट्रेशन काफी ज्यादा कम था। कई सारे प्रोडक्ट उन्होंने अनाउंस किए थे वो market में आई नहीं और उनकी बाइक्स को भी आते आते काफी ज्यादा डिले हो गया, यानी कि एक काफी बड़ा झटका लगा था, क्योंकि कई सालों से Ola Electric market में नंबर वन प्लेयर बन के बैठा हुआ था। लेकिन अगर मैं आप लोग को बोलूं, अब के बाद से आगे की जो कहानी होती है वो 180 डिग्री बिल्कुल ही फ्लिप होने वाली है। Ola Electric ने रेयर अर्थ मैग्नेट फ्री वाली मोटर पे पिछले साल से ही यहाँ पे काम करना शुरू कर दिया था और उसका नाम रखा गया Ferrite Magnet Motor. और जो Ferrite Magnet Motor होती है, ये जो मैग्नेट्स होते हैं ना बहुत ही इजीली अवेलेबल होते हैं और उसका यूज करके वो अपनी मोटर यहाँ पे बना सकते हैं। लेकिन इसका यूटिलाइजेशन पहले क्यों नहीं हो पा रहा था? सिंपल सी बात है, ये जो रेयर अर्थ मैग्नेट्स होते हैं ना, यहाँ पे इनके अंदर एफिशिएंसी बहुत मिलती है, पावर बहुत मिलती है और Ola Electric जानी जाती है अपनी पावर के लिए। लेकिन आप लोग को एक बात बता सकता हूँ, ये पावर वाली जो चीज है ये उन्होंने फाइनली अपनी ferrite motor में अचीव कर दिया और इन्होंने जो ग्राफ वगैरह दिखाए थे इससे पता चलता है कि इनको काफी ज्यादा बूस्ट मिला, यानी कि स्पेशल टेक्नोलॉजी का यूज करके अब इन्होंने Ferrite Magnet से ही हाई रेंज भी निकाल पाएंगे और परफॉर्मेंस जो हाई स्पीड के लिए Ola जानी जाती है वो निकाल पाएंगे। और इसका जो Ferrite Magnet का प्रोडक्शन होता है ये लोग इसी साल शुरू करने वाले, इस साल के एंड तक Ferrite Magnet वाली मोटर अवेलेबल होगी और धीरे धीरे अपने पूरे प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में ये लोग अपनी इस मोटर को यहाँ पे लगा चुके होंगे, जिस कारण से मेरे को लग रहा है कि एक साल के ट्रांजिशन पीरियड में इनकी अपनी मोटर होगी और इनकी जो डिपेंडेंसी चाइना के ऊपर होती है और भी ज्यादा कम हो जाएगी। लेकिन इसके बाद जो सबसे बड़ी चीज Ola Electric को यहाँ पे बहुत बड़ा बेनिफिट मिल रहा है वो मिलेगा अपने प्रोडक्ट और अपनी सेल टेक्नोलॉजी से। इंडिया में जितनी भी इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है, चाहे हम किसी की बात कर लें, सभी के सभी ऑटोमोटिव कंपनीज है, ये कोई भी टेक कंपनी या कोई भी सेल कंपनी नहीं है, इसलिए इनके अंदर आपको कोई भी सेल R&D देखने को नहीं मिलती, ना ही जो टेक्नोलॉजी रहती है वो एडवांस लेवल पे लोग काम करते हैं। हालांकि कुछ कंपनीज हैं जो अपनी अलग अलग टाइप की टेक्नोलॉजी, सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर इनको R&D में डेवलप करती है, लेकिन सेल एक ऐसी चीज है जिसके अंदर ये लोग आज भी सबसे ज्यादा बाहर की कंट्रीज पे रिलाई करते हैं। इवन बात करें तो इंडिया के अंदर महिंद्रा जैसी कंपनी जो इलेक्ट्रिक फोर व्हीलर बना रही है, BE6 के बारे में बात करें, उसके अंदर भी जो बैटरी लगाई जाती है वो भी चाइना से BYD से लोग मंगाते हैं, क्योंकि इंडिया के अंदर कोई सेल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट नहीं है, सेल की R&D नहीं होती, इन सब के बारे में बहुत ज्यादा कमी थी। इसके अंदर भी Ola ने 2022 में बैटरी इनोवेशन सेंटर ओपन करके इसके ऊपर काम करना शुरू कर दिया था और उसका रिजल्ट अब 2025 में मिल रहा है, क्योंकि इन्होंने R&D करके यहाँ पे 4680 Bharat Cell को यहाँ पे बनाया। 4680 एक फॉर्म फैक्टर का नाम होता है जहां पे 46 मिलीमीटर इसका डायमीटर होता है और 80 मिलीमीटर इसकी हाइट होती है, जिसके अंदर आपकी ज्यादा हायर एनर्जी डेंसिटी होगी, इसको फास्ट चार्ज भी किया जा सकेगा और ऐसे कम सेल लगा के एक बड़ा बैटरी पैक यहाँ पे आसानी से बनाया जा सकता है। ये एक एडवांटेज है। लेकिन Ola वाले यहाँ पे रुके नहीं, उन्होंने 4680 का जो सेल बनाया वो NMC टेक्नोलॉजी के ऊपर बनाया है, लेकिन इसके साथ ही लोग 46100 पे भी काम कर रहे हैं, जहां पे लेंथ हो जाएगी 100 मिलीमीटर की और उसके अंदर ये लोग सिलिकॉन को भी यूज करेंगे, यानी कि और ज्यादा हायर एनर्जी डेंसिटी होगी। इसके अंदर यहां तक कि LFP टेक्नोलॉजी के बारे में बताया जो कि कार्स के अंदर पाई जाती है, जिसके अंदर हीटिंग कम होती है और ज्यादातर जो कार्स होती है वो LFP बैटरीज के साथ होती है।
और एक 46 120 सेल के बारे में बताया जिसमें 120 मिलीमीटर की हाइट हो जाएगी, जो कि काफी बड़ी बोतल जैसा यहाँ पे शेप में लग सकता है। लेकिन हाँ, इस तरीके के प्रोटोटाइप उन्होंने दिखाए हैं और बोला कि इन सब पे वो R&D में यहाँ पे काम कर रहे हैं और मैन्युफैक्चरिंग उसके आने वाले समय में ये लोग करेंगे अपनी खुद की बनाई हुई गीगा फैक्ट्री में। देखो सिंपल सी बात है कि यहाँ पे ओला के साथ सबसे बड़ा एडवांटेज ये कि सिर्फ अब वो प्रोडक्ट डिजाइनिंग पे काम नहीं कर रहे कि प्रोडक्ट तो यहाँ पे हम डिजाइन करेंगे, अंदर जो कोर कंपोनेंट लगने वाले, जो पूरा वर्टिकल इंटीग्रेशन होता है वो, यानी कि एक चिप से लेके पूरा वो भी डिजाइन करेंगे, यहाँ तक कि इसको डिजाइन करेंगे इसके बैटरी सेल को। और इसको आप बिल्कुल एप्पल कंपनी जैसे समझ सकते हैं। एप्पल जैसी कंपनी भी यहाँ पे सारी चीजें इन हाउस करती है, अपना प्रोसेसर वो खुद डिजाइन करते हैं, सॉफ्टवेयर खुद बनाते हैं, सारी चीजें खुद वो डिजाइन करते हैं। हालांकि कुछ कंपोनेंट वो अलग अलग सप्लायर से लेते हैं, जैसे कि डिस्प्ले हो गया या फिर उसके कैमरा सेंसर हो गए, कुछ चीजें, लेकिन धीरे धीरे वो ज्यादातर चीजें इन हाउस ही करना पसंद करते हैं। सेम चीज ओला जैसे, ओला क्या कर रही है, बैटरी सेल बना रही है, मोटर यहाँ पे बना रही है, चेसिस वगैरह बनाएगी यहाँ पे। हालांकि कुछ कुछ ऐसे कंपोनेंट्स होंगे टायर वगैरह जैसे जो ये लोग बाहर से यहाँ पे सोर्स करेंगे, लेकिन यहाँ पे जो कोर चीजें जो इलेक्ट्रिक व्हीकल को बनाती है वो उनके लिए एक एडवांटेज पॉइंट है। और ओला के पास एक और एडवांटेज पॉइंट आता है कि उनकी गीगा फैक्ट्री का। गीगा फैक्ट्री एक ऐसी चीज यहाँ पे रहेगी जिससे एडवांटेज ये रहेगा कि वो प्रोडक्शन फैसिलिटी में आ चुकी है, यानी कि इंडिया के अंदर अभी तो उन्होंने सेल R&D करी थी, पिछले एक दो सालों से गीगा फैक्ट्री बना रहे थे, और जब गीगा फैक्ट्री यहाँ पे बन के तैयार हो चुकी है, अब उसका प्रोडक्शन यहाँ पे हो रहा है, तो वो उन सेल को लेके अपने प्रोडक्ट के अंदर यहाँ पर डाल देंगे। और ऑलरेडी इसके जो प्रोडक्ट्स वो market के अंदर आने को तैयार है और market के अंदर बस अपनी एंट्री लेने वाले हैं। और उनके जो फर्स्ट सेट ऑफ प्रोडक्ट होगा वो इस साल आप नवरात्रि यानी कि सितंबर के मंथ में आप देखेंगे, जिनके अंदर S1 Pro Plus होगी, जिसके अंदर 5.2 किलोवाट आवर की बैटरी और 320 किलोमीटर की आईडीसी रेंज होगी। रियलिस्टिक रेंज जो उस गाड़ी से निकलेगी वो भी मैंने पता लगाया है अपने सूत्रों से, वो भी यहाँ पे आप तकरीबन 240 किलोमीटर की एक्चुअल रेंज यहाँ पे ले पाएंगे। इवन मैं आपको ये बता सकता हूँ, यहाँ पे Roadster X Plus को भी अनाउंस किया गया था इस साल फरवरी में, जिसके अंदर 9.1 किलोवाट आवर की बैटरी बताई गई थी। उस गाड़ी को भी मैंने देखा है और उस गाड़ी में 501 किलोमीटर की आईडीसी लेकिन रियलिस्टिक रेंज 375 किलोमीटर के आसपास की एक्सपेक्ट करेंगे। और मान लो ओला के फिगर अगर 375 किलोमीटर थोड़े ज्यादा लगे, फिर भी 300 से 350 किलोमीटर वो गाड़ी यहाँ पे चल जाएगी। वेल दो लाख रुपए के प्राइस में अगर 300 किलोमीटर के ऊपर एक मोटर बाइक यहाँ पे चल रही है, लिटरली बहुत ही ज्यादा किलर डील होती है। और उस गाड़ी को मैंने देखा और एक बात समझ में आई कि जो यहाँ पे ओला ने जो सेल यूज करे उससे जो 9.1 किलोवाट आवर का जो बैटरी पैक यहाँ पे बनाया ना, उसके उस गाड़ी का जो वेट होता है कम हो गया, क्योंकि गाड़ी काफी ज्यादा लाइट वेट मेरे को यहाँ पे लगी। इवन एक सिंपल सी बात बताऊं, यहाँ पर मैंने अल्ट्रा वॉलेट की F77 को देखा जो 10 किलोवाट आवर बैटरी के साथ आती है, और वो बहुत ही ज्यादा बल्कि और भारी होती, क्योंकि उसके अंदर मोस्ट ऑफ द वेट जो 2170 सेल उन्होंने लगाए, उस कारण से जो गाड़ी का जो कोर वेट होता है बहुत इंक्रीज हो जाता है। हालांकि वो एक परफॉर्मेंस ओरिएंटेड बाइक है और हाई स्पीड पे चलेगी, उसका वेट होना जरूरी है, लेकिन फिर भी मैं अगर कंपेयर करूं तो उसके कंपैरिजन में Roadster X+ काफी ज्यादा लाइट वेट थी।
यस, और 95% चार्ज पे उस पे जो एचएमआई होता है उस पे 355 किलोमीटर की रेंज शो कर रहा था। वेल, ये कुछ चीजें मैंने देखी और ये बात मेरे को समझ में आ गई कि हाँ, सेल के अंदर वाकई में दम है और सेल से आप लाइट वेट व्हीकल बना सकते हो, उसके अंदर ज्यादा रेंज पुश कर सकते हो और ज्यादा चार्ज होल्ड कर सकता है। और इवन ये लोग अपने सेल के अंदर 15 इयर्स तक कह रहे हैं कि अप टू 15 इयर्स तक इस सेल को कुछ नहीं होगा। यहाँ तक कि अभी भी जितनी भी कंपनीज है ना वो 2170 सेल के ऊपर लगी हुई है, जो market में स्टैंडर्ड और हर टू व्हीलर यही यहाँ पे यूज करता है। लेकिन 4680 सेल आने से डेफिनेटली जो परफॉर्मेंस होगी आपकी बाइक्स की या ola के स्कूटर्स की वो काफी ज्यादा इंक्रीज होगी और वो अभी हम अपने S1 Pro Plus से देखेंगे। इसके साथ ही S1 Pro Plus के बारे में एक बात बता सकता हूँ, जो फिट एंड फिनिश के इश्यूज आपको पहले ola के मॉडल्स में देखने को मिलते थे वो उन्होंने रिजॉल्व कर दिया और S1 Pro Plus काफी ज्यादा कंप्लीट और रिफाइंड पैकेज देखने को मिलता है। यहाँ तक कि जो पैनल गैप की प्रॉब्लम थी वो नहीं है, जो माइनर इश्यूज थे वो भी यहाँ ऑब्जर्व नहीं करे। सिंपल सी बात है कि मैंने इसे कंपेयर किया ola की S1 Pro Generation 1 से जो मेरे पास है उसके कंपैरिजन में ज्यादा फिनिश्ड और बेटर प्रोडक्ट भी लग रहा था। इसके साथ ही यहाँ पर मैंने एक और चीज देखी, यहाँ पे बाइक्स और ये लोग तो बना रहे हैं, लेकिन इसके साथ जो नए जनरेशन के जो प्रोडक्ट होंगे उसके लिए जनरेशन 4 को भी शोकेस किया गया और जिसके लिए मेरे को लगता है कि जो शायद जो पहला प्रोडक्ट होगा वो होगी उनकी Ola S1 Pro Sport, जिसके अंदर 152 किलोमीटर पर आवर की स्पीड होगी और 14 इंच के व्हील होंगे। स्पोर्ट्स इलेक्ट्रिक टू व्हीलर होगा जो कि डायरेक्टली मेरे को लग रहा है कि यहाँ पे कंपीट करेगा अल्ट्रा वायलेट टेसरेक्ट से, जो कि एक प्रीमियम हाई एंड स्कूटर होता है। लेकिन हाँ, उस स्कूटर के अंदर आपको देखने को मिलते हैं 2170 सेल और ola अपना 4680 सेल के साथ एक काफी ज्यादा लीप यहाँ पे ले सकता है। इवन रेंज के बारे में बात करें तो रेंज तो उसकी S1 Pro Plus जितनी है क्योंकि बैटरी साइज यहाँ पर सेम है, लेकिन हाँ 152 किलोमीटर पर आवर की स्पीड आपको देखने को मिलेगी जो एक एडवांटेज होगा यहाँ पे। लेकिन इसके साथ ही इस स्कूटर के अंदर खास बात है कि डिजाइन वगैरह सब सही है, लेकिन ये one of the first scooters होंगे जिनके अंदर आपको एडास जैसी टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी और क्योंकि इस यहाँ पे आगे और पीछे आपको कैमरास देखने को मिलेंगे जिसका यूज एडास के लिए किया जाएगा और adaptive cruise control, collision warning, यहाँ तक कि ब्लाइंड स्पॉट इंडिकेटर जैसे जो फीचर्स होंगे वो देखने को मिलेंगे। यस, ये कुछ फीचर जो उनके फ्यूचर के MoveOS 6 है उसका पार्ट होंगे, लेकिन ये सारे फीचर हार्डवेयर पे डिपेंड करेंगे, इसीलिए एडास जैसी चीज आप ये नहीं समझ सकते कि आपको ola के S1 या S1 Pro Generation 1 में देखने को मिलेगी, नहीं, ये उन्हीं स्कूटर्स में आएगी जिनके अंदर आपको प्रॉपर सेंसर देखने को मिलता है। हालांकि MoveOS 6 के कई सारे ऐसे फीचर्स होंगे जो आपको पुराने स्कूटर्स में देखने को मिलेंगे। One of the core feature होगा यहाँ पे एआई का इंटीग्रेशन, जहां पे लोग अपनी कृत्रिम एआई को इंटीग्रेट करेंगे जिसके अंदर ये आवाज से ही चलेगा, यानी कि अगर आपको घर जाना है तो बोलना है कि मुझे घर ले चलो तो ऑटोमेटिकली वो घर की लोकेशन पहले से फीड होगी तो ऑटोमेटिकली वो मैप यहाँ पे ओपन कर देगा, यानी कि टोटल वॉइस इंटरेक्शन होगा वो आपको देखने को मिलेगा। और इवन जो पुरानी जनरेशन 1 के स्कूटर है उनमें भी ये चीज देखने को मिलेगी, क्योंकि जो एआई वाला जो काम रहेगा ना ये आपके स्कूटर के अंदर जो चिप रहेगी वहां पर नहीं किया जाएगा, ये सारा काम किया जाएगा आपके सर्वर साइड के अंदर, जिस वजह से एआई टेक्नोलॉजी यहाँ पे हो जाएगी। जैसा आपने गूगल असिस्टेंट या एप्पल में सीरी देखा है ना, ठीक ठीक वैसे एक असिस्टेंट लेकर आ रहे हैं। और हाँ, जितनी भी टच स्क्रीन वाली ola electric के स्कूटर्स market में सबके अंदर आपको माइक्रोफोन और स्पीकर्स देखने को मिलते हैं, जिसका आप यूज करके ये लोग इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं। इवन किसी को गाने चलाने तो वो चला पाएगा, म्यूजिक ट्रैक चेंज कर पाएंगे, आपको ज्यादा टच करने की जरूरत नहीं है या फिर ज्यादा बटन दबाने की जरूरत नहीं है। आप गाड़ी चलाते चलाते यहाँ पे स्कूटर से बात कर सकते हो और आपका जो ध्यान होगा वो भी यहाँ पे डिस्ट्रैक्ट नहीं होगा कि गाड़ी यहाँ पे सामने किस तरीके से चल रही है। तो हाँ, इस तरीके की कुछ चीजों का फायदा उठाया। इसके साथ ही यहाँ पे कुछ चीजों में यहाँ पे देखा जाए तो कुछ फीचर्स ऐसे हो सकते हैं जिनके लिए आपको प्रॉपर हार्डवेयर की जरूरत पड़े, जैसे कि एबीएस हो सकता है, ट्रैक्शन कंट्रोल हो सकता है, कई सारी चीजें सॉफ्टवेयर से नहीं कर सकते, प्रॉपर हार्डवेयर वगैरह होना जरूरी है। तो हो सकता है कि सारी चीजें आपको फ्यूचर के व्हीकल में देखने को मिले। इसके साथ ही बात करें तो अभी तक जो जनरेशन थ्री ओला ने यहाँ पे शोकेस करी थी उसके अंदर लोगों का एक पॉजिटिव फीडबैक भी मैंने देखा, खास तौर पे एस वन एक्स और S one X plus users को, जिसके अंदर अब चेन ड्राइव आती है तो बेटर क्वालिटी, बेटर रिलायबिलिटी मिल रही है और जो छोटे छोटे इश्यूज जो पहले आया करते थे वो काफी हद तक इन्होंने यहाँ पे रिजॉल्व करके प्रोडक्ट काफी ज्यादा अच्छा कर दिया। हालांकि रोडस्टर वाली जो बाइक है उसका अभी मास स्केल में डिलीवरीज वगैरह नहीं हुई तो उसके बारे में ज्यादा भी इनपुट देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन मेरे को लगता है कि वो भी धीरे धीरे जब मास स्केल में आ जाएंगे तो वो भी काफी स्टेबल रहेंगे। एक और खास बात मैंने यहाँ पे ऑब्जर्व करी, ओला शायद अभी ये कर रहा है कि जो उसने पिछले साल जो जनरेशन थ्री आर्किटेक्चर दिखाया था जिसके अंदर आपको एक बॉडी के अंदर ही बैटरी का जो पैक रहता है उसका एक पार्ट देखने को मिल रहा था, जनरेशन फोर में ही उसे ही लेकर गए हैं, लेकिन उसको थोड़ा सा और स्केल अप उन्होंने कर दिया। लेकिन जो ओरिजिनल जनरेशन थ्री उन्होंने दिखाया था उससे रिलेटेड प्रोडक्ट अभी तक market में नहीं है, क्योंकि आज भी जो ओला के S1 Pro market में है जनरेशन थ्री वाली, उसके अंदर भी आपको एक बनाना शेप बैटरी पैक देखने मिलता है। और मेरे को लगता है कि जो जनरेशन फोर या जनरेशन थ्री ओरिजिनल उन्होंने दिखाई थी 4680 Cell के साथ, ये अब आपको देखने को मिलेगी S1 Pro Sports के साथ। इसके साथ ही ओला अभी प्रोडक्शन लिमिटेड कर रहा है, देखेगा कि यहाँ पे किलो का एक्सपीरियंस वगैरह क्या रहता है और अपने सेल टेक्नोलॉजी को और अच्छे तरीके से टेस्ट करेगा और उसका स्केल यहाँ पे काफी तरीके से करेगा। और देखा जाए तो एक साल का यहाँ पे टाइम लगेगा ओला को, जिससे वो अपनी बैटरी सेल को हर एक एक प्रोडक्ट लाइनअप के अंदर कर दे। कहने का मतलब है कि खुद की गीगा फैक्ट्री आने से वो एक दिन के अंदर खुद के सेल एकदम से सभी व्हीकल के अंदर नहीं डाल सकते, उन्हें थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। एक साल का ट्रांजिशन पीरियड होगा मेरे हिसाब से, जिसके अंदर ये लोग अपने बैटरी सेल्स को लेंगे और धीरे धीरे एक एक प्रोडक्ट के अंदर लेकर जाएंगे और उसको रीडिजाइन करेंगे बैटरी पैक को, जहां पे ये नए 4680 Cell के साथ चल सके। और इसीलिए मेरे को लगता है कि ये इन्होंने कई सारे प्रोडक्ट को यहाँ पे इसलिए डिले कर दिया, जैसे कि ओला की S1Z और S1 Gig को अनाउंस किया था लास्ट ईयर, वो अभी तक नहीं है। हालांकि वो प्रोडक्ट भी काफी हद तक तैयार है, लेकिन उसको प्रोडक्शन स्टेज में अभी तक लेकर नहीं गए क्योंकि वो धीरे धीरे पूरा ट्रांजिशन लेना चाहते हैं। इवन बात करें तो ओला ने भी लास्ट ईयर रोडस्टर और रोडस्टर प्रो जैसी बाइक्स को निकाला था और मेरे को लगता है कि ओला अपने अगर 4680 Cell पर कंटिन्यू रहेगा तो हो सकता है कि शायद इन प्रोडक्ट को डायरेक्टली 4680 Cell के साथ यहाँ पे market के अंदर निकाले, क्योंकि सिंपल सी बात होती है, सेल R&D करने में टाइम जाता है, इसके साथ ही इसकी वैलिडेशन करना प्लस इसका गवर्नमेंट से सर्टिफिकेशन लेना, उसमें भी टाइम काफी ज्यादा लगता है, इसलिए चीजें इतनी आसान नहीं है। और एक बार अपने पूरे प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को अगर ओला यहाँ पे अपने 4680 Cell के साथ कर दे तो market में बहुत बड़ा लीप ले लेगा, जहां पे प्रोडक्ट की जो प्राइसिंग होती है वो भी कम रखेगा, क्योंकि एक तो उन्हें पैसा इंडिया के बाहर नहीं भेजना, बाहर से उन्हें खरीदना नहीं, खुद बना के यूज करना है। और अगर Market में अगर ये ट्राइड और टेस्टेड हो गए ओला के 4680 Bharat Cell, तो यहाँ पे दूसरी कंपनीज भी इसे ले सकती है। इवन कुछ कंपनीज के एम्प्लॉय से जब मैंने बात की तो पता चला था कि 2170 की स्टैंडर्ड सेल है, इसलिए वो उस पर जाते हैं। 4680 अभी नया है, ये ट्राइड एंड प्रूवन नहीं है, इसलिए अभी उसको इवेल्युएट कर रहे हैं। मेरे को लगता है कि ओला एक बार प्रूव करके दिखा देगा, देखो हमारा 4680 सेल ऐसा है, तो बाकी सारी कंपनीज खुद आएंगी ओला के पास कि हमें भी सेल दे दो, क्योंकि अभी भी इंडिया के अंदर कोई दूसरा बड़ा मैन्युफैक्चर नहीं है जो मास स्केल पे खुद के सेल यहाँ पे बना रहा हो। और ये एक ऐसा एडवांटेज होगा कि ओला का सेल शायद फिर आपको शायद दूसरी कंपनीज के इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में भी देखने को मिले, और जब ये चीजें बाकी लोगों के पास आएंगी तो देखने वाली बात होगी कहां पर क्या रहता है। लेकिन जो फर्स्ट मूवर एडवांटेज है वो शायद ओला के स्कूटर्स में रहेगा। इसके साथ ही बात करें तो एक साल के अंदर अंदर शायद ये लोग अपनी और बाइक्स और, और भी काफी प्रीमियम प्रोडक्ट को निकालेंगे। और मेरे को लग रहा है कि अगले साल ये जो अपनी पूरी एस वन एक्स की जो लाइनअप होगी, पूरी एस वन जेन थ्री होगी, उसे पूरा रिप्लेस कर देंगे अपनी जनरेशन फोर से, जो पूरी 4680 सेल पर होगी। बस उसके हिसाब से उनके सेल यहाँ पे तैयार हो जाए और ऑलरेडी जो 2170 सेल खरीद रखे है उसका पूरा स्टॉक यहाँ पे खत्म हो जाए। हो सकता है इन सब चीजों के बारे में वेट करो, लेकिन एक बार अगर इस तरीके की चीजें यहाँ पर market में हो गई तो ओला के लिए इजीली हो जाएगा market में बड़ा डिस्ट्रप्शन क्रिएट करना। और इस वजह से वो कम प्राइस के अंदर ज्यादा हाई जो वैल्यू रहती है, ज्यादा हाई रेंज होती है, वो यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। बस अब देखने वाली बात है कि market में कब आते हैं, कितने प्राइसिंग पर आते हैं इनके दूसरे प्रोडक्ट। और अभी भी इनके पास बहुत बड़ा प्रोडक्ट पोर्टफोलियो जो अभी तक बिल्कुल भी शोकेस नहीं किया गया, यानी कि रोडस्टर बाइक तो है, रोडस्टर प्रो बाइक, यहाँ तक कि adventure bike, adventure pro bike के बारे में भी सुना है, यहाँ तक कि हमने ये सुना है कि इनकी एक एरो हेड है, एक स्पोर्टस्टर है, कई सारी मल्टीपल प्रोडक्ट है, मल्टीपल बाइक है। इवन ओला के ऑटो रिक्शा के बारे में भी यहाँ पे न्यूज आ रही है जो बहुत एक साल लंबे समय से आ रही है, तो वो भी इसी जनरेशन और इन्हीं बैटरी सेल्स के साथ देखने को मिलेगी। यहाँ पे जो ओला के बैटरी सेल्स होते हैं वो अब यहाँ पे इस लेवल के हो जाएंगे, अगर 4600, 46 120 के निकाले और एलएफपी टेक्नोलॉजी के साथ निकाले कि उनका यूज फोर व्हीलर में किया जा सके। क्योंकि अभी तक अगर इंडियन कंपनी इलेक्ट्रिक कार बना रही है, अच्छी बना रही है, लेकिन बैटरी पैक अगर चाइना से ले रही है वो तो एक गड़बड़ वाली चीज होती है। लेकिन अगर वहां पर भी अगर इंडियन मैन्युफैक्चर के इंडिया के सेल्स अगर वहां पे इंटीग्रेट होने लगे और थोड़े से अगर इंटरनेशनल और जिस तरीके से बताया गया कि हाई डेंसिटी ये लोग प्रोवाइड करते हैं, तो यहाँ पे काम हो सकता है। ये चीज पे उन्होंने काफी ज्यादा काम किया है और उन्होंने काफी इन्वेस्टमेंट करी सेल टेक्नोलॉजी पे, जिसका देखा जाए तो काफी बड़ा एक इंपैक्ट पड़ेगा। इसके साथ ही देखा जाए तो ओला ने Diamondhead वगैरह बाइक के कंसेप्ट को भी यहाँ पे दिखाया था दो साल पहले, अब उसके प्रोटोटाइप को भी दिखा दिया। देखो वो अभी भी प्रोटोटाइप है, कहा गया कि दो साल के अंदर रिलीज होगा, लेकिन ओला अपने टाइमलाइंस को कितना मैच करती है ये आप लोगों को अच्छे से पता है। लेकिन इतना ये भी बता सकता हूँ कि कई इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स ने ये क्लेम कर दिया था कि ये कभी नहीं आने वाली, लेकिन अगर इसका वर्किंग प्रोटोटाइप उन्होंने बना ली है तो ये काफी इंटरेस्टिंग बाइक हो सकती है। हालांकि क्लेम्स इसमें भी बहुत टॉल है। ये दुनिया की फास्टेस्ट बाइक होगी इलेक्ट्रिक और पेट्रोल दोनों कैटेगरीज के अंदर, यहाँ तक कि जीरो टू हंड्रेड स्पीड लगी है दो सेकंड के अंदर। यहाँ तक कि इस गाड़ी में ऑटो समन जैसा फीचर हो कि मोबाइल पे आपने बटन दबाया, खुद ब खुद गाड़ी आपके पास अपने आप चलकर आएगी, क्योंकि सेल्फ बैलेंसिंग टेक्नोलॉजी को भी यहाँ पे यूज किया जाएगा। ऑलरेडी इस ओला इस पे काम कर रही है, यहाँ तक कि शायद इसमें वायरलेस चार्जिंग हो और भी ढेर सारे फीचर हो, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा। और प्राइस पॉइंट कहा जा रहा है इसका पांच लाख रुपए टारगेट कर रहे हैं, लेकिन अब पांच लाख में अगर इस तरह की बाइक अगर दुनिया की फास्टेस्ट बाइक पांच लाख में मिले तो वो भी गेम चेंजर वाली बात होगी। तो ओवरऑल इन द एंड क्या कहना चाहूंगा मैं, देखो कंक्लूजन में मैं सिर्फ ये बोलना चाहूँ कि कई लोगों को लग रहा था कि शायद Ola Electric यहाँ पे बिल्कुल खत्म हो जाएगी, उसके प्रोडक्ट नहीं चल रहा, ये नहीं चल रहा, लेकिन इन द एंड मैंने ये ऑब्जर्व किया कि वो अपने प्रोडक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं, बेटर कर रहे हैं और जो नई गाड़ियां आ रही हैं, जो पुरानी वाली जो कमियां थी वो धीरे धीरे सॉल्व करें ताकि लोगों को एक अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिले। प्लस उन्होंने ये भी देख लिया कि लोगों को अब इस तरीके के प्रोडक्ट बनाकर तो जो टोटली futuristic और कॉम्पिटिशन उनको कभी भी कैचअप ना कर पाए, इसीलिए सेल के ऊपर वो लोग आगे। उन्हें शायद आइडिया था कि ज्यादातर चीजें हम रिलाई नहीं कर पाएंगे चाइना या दूसरी कंट्रीज में, हमें खुद कुछ ना कुछ बनाना पड़ेगा, तो अपनी खुद की मोटर यहाँ पे डिजाइन करने लगे, वो बनाने लगे और धीरे धीरे एक डेढ़ साल के अंदर जब इनका ट्रांजिशन हो जाएगा पूरे पोर्टफोलियो का, तब यहाँ पे इनकी सेल्स में हमें बहुत बूस्ट देखने को मिलेगा। इवन मेरे को ये भी लगता है कि जब इनकी S1 Pro Plus अगर नवरात्रि के टाइम पर market में आ जाए और पैन इंडिया धीरे धीरे मिलने लगे तो वो भी एक काफी किलर प्रोडक्ट होगा, क्योंकि उस पर्टिकुलर प्राइस रेंज में ऐसा प्रोडक्ट है ही नहीं जो यहाँ पे इतनी रेंज प्रोवाइड कर सके। हालांकि अभी भी देखा जाए तो जो इनके प्रीमियम प्रोडक्ट है, प्रीमियम मोटर बाइक्स जो उन्होंने शोकेस करी थी उसके बारे में खास रिपोर्ट अभी भी नहीं है। थोड़ा सा मेरे को लग रहा है इंतजार करना पड़ेगा एक साल तक का और, और वो बाइक्स अगर market में आ गए तो काफी ज्यादा किलर चीज होगी। खैर देखते हैं वो कब रहती है, उसके बारे में हमें कब चीजें देखने को मिलती हैं और तब लगता है कि गेम में काफी बड़ा एक चेंज आएगा। काफी सारी दूसरी कंपनीज के लिए थोड़ी सोचने वाली बात है कि वो R&D में सेल मैन्युफैक्चरिंग, सेल डिजाइन कहीं ना कहीं काफी ज्यादा काम करने लगे। बाकी आप लोगों को इस बारे में क्या कहना है कि Ola का काफी बड़ा कमबैक हुआ है या नहीं हुआ, ये बात मुझे नीचे कमेंट बता सकते हैं। Thank you video देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.